Hello everyone, gender sensitization में हम लोग ब्लॉक थ्री कवर कर रहे थे और पिछले क्लास में मैं आपको यूनिट सेवन कवर करा चुकी थी। आज से हम कवर करेंगे unit eight gender issues in work and labour market. तो बेसिकली इस चैप्टर में हम समझेंगे कि क्या-क्या इश्यूज़ हैं वुमेन से रिलेटेड, है ना। अगर वुमेन कोई एम्प्लॉयमेंट करती है, अगर लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन होता है वुमेन का, तो उससे रिलेटेड क्या-क्या इश्यूज़ हैं, ये सारे चीज़ हम इस चैप्टर में कवर करेंगे, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला टर्म है इन्यूमरेशन ऑफ वर्क। इसका मतलब होता है कि हम कोई सर्वे करें, ठीक है। अगर कोई वर्क से रिलेटेड सर्वे या सेंसस करते हैं तो उसे ही कहा जाता है इन्यूमरेशन ऑफ वर्क, ठीक है। सेंसस करने का दो तरीका है हमारे इंडिया में। सबसे पहला सेंसस पब्लिश होता है एनएसएस के द्वारा। एनएसएस क्या है? National sample survey. इसमें मेनली इंफॉर्मेशन कलेक्ट किए जाते हैं कि किस तरीके से वर्क हो रहा है, इकोनॉमिक एक्टिविटी परफॉर्म हो रही है, तो इस तरीके के सर्वे को पब्लिश करते हैं एनएसएस, ठीक है। दूसरा सेंसस होता है ऑफिशियल इंडियन स्टैटिस्टिक्स के द्वारा। तो मेनली ये इंडिकेट करते हैं कि वुमेन कितनी पीछे रह गई मैन से, और इंडिकेशन जो होता है वो थ्री स्फीयर में होता है, ठीक है। सबसे पहला है सोशियो, फिर है पॉलिटिकल एंड नेक्स्ट है इकोनॉमिकल। तो सोशियो, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक लाइफ में वुमेन मैन से कितनी पीछे रह गई, इस चीज़ के सर्वे को करते हैं ऑफिशियल इंडियन स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। तो मेनली इन्यूमरेशन ऑफ वर्क में हम क्या समझे कि यहाँ पे क्या होता है, सर्वे किए जाते हैं, ठीक है। सर्वे सेंसस एक ही है, और ये सेंसस दो टर्म में पब्लिश होते हैं, एक एनएसएस करता है और दूसरा ऑफिशियल इंडियन स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। तो ये हम समझ गए। तो इस सेंसस के थ्रू हम समझ सकते हैं कि क्या पोजीशन है वुमेन का, ठीक है। तो इसीलिए ये सेंसस कराए जाते हैं। तो समझ गए होंगे आप ये टॉपिक, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं। नेक्स्ट है what constitutes a women work. तो ये टॉपिक सेपरेटली बुक में दिया गया है, बस मैं आपको टर्म समझाती हूँ कि इसका मतलब क्या है, ठीक है। तो what constitute a women's work का मतलब है कि क्या डिसाइड करता है वुमेन के वर्किंग कंडीशन को। तो मेनली हमारे Indian society में क्या हो रहा है, हाउस होल्ड वर्क वो वुमेन परफॉर्म करेगी और जितने भी आउटडोर एक्टिविटीज़ है वो सारे मैन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। तो मेनली अगर वुमेन बाहर जाके काम भी करती है तो भी उसे हाउस होल्ड वर्क करना होता है। तो ये प्राइमरली वर्क है वुमेन के लिए। आप बाहर जाके काम करोगे तो भी आपको हाउस होल्ड वर्क परफॉर्म करने होंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया उनके लिए जो बाहर जाके काम कर रही हैं, लेकिन मोस्टली हमारी society में क्या हो रहा है, जितने भी हाउस होल्ड वर्क है और जितने भी प्राइवेट वर्क है वो सारे वुमेन करती है। तो मेनली लॉजिक क्या है, वुमेन को इंडोर डोमेन में रहना है, ठीक है, बाहर नहीं निकलना है। तो पार्टिसिपेशन कहाँ होगा, हाउस होल्ड वर्क में ही, है ना। तो ये सारे चीज़ इस टॉपिक में कवर होंगे, ठीक है।
उसके बाद दूसरा है under enumeration and under valuation of women's work. यहाँ पे है अंडर इन्यूमरेशन और अंडर वैल्यूएशन। इसका मतलब हुआ कि वुमेन का जो प्रोडक्टिव एक्टिविटी है उसका कंट्रीब्यूशन को रिकॉग्नाइज नहीं किया जाता है, और जितने भी सेंसस होते हैं उसके लिए जो फैमिली मेम्बर को अप्रोच किया जाता है उसमें वो कंटेक्ट करते हैं मेल मेंबर को, और इन्हीं से जानते हैं कि फैमिली मेम्बर का कंट्रीब्यूशन क्या है। तो इसमें क्या होगा, वुमेन के कंट्रीब्यूशन को रिकॉग्नाइज नहीं किया जाएगा, है ना। तो इसलिए मेल मेंबर क्या कर रहे हैं, वुमेन के वर्क को कम वैल्यू दे रहे हैं, और इसीलिए यहाँ पे वुमेन का कंट्रीब्यूशन क्या होता है, कम हो जाता है, ठीक है। वो इन्फॉर्म नहीं कर पाते हैं अपने सेंसस में कि क्या वर्किंग कंडीशन है वुमेन का और कितने वैल्यूएबल वर्क वो कर रही है। और हमारी society तो ऐसे ही है, अगर वुमेन कोई काम कर रही है तो वो वैल्यूएबल नहीं माना जाता है, है ना। तो ये सारे चीज़ थे इसमें। उसके बाद नेक्स्ट है डिसेंट वर्क। ये जो कंसेप्ट है ना डिसेंट वर्क का, इसे दिए हैं इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, और मेनली इसका ऑब्जेक्टिव है प्रमोट करना अपॉर्चुनिटीज़ मेल के लिए भी और फीमेल के लिए भी, ठीक है। और इनसे क्या होगा, उनके प्रोडक्टिव वर्क के कंडीशन अच्छे होंगे, ठीक है। इससे फ्रीडम मिलेगा, इक्वालिटी मिलेगा, सिक्योरिटी मिलेगा और ह्यूमन डिग्निटी भी इंकरेज होंगे। तो ये टारगेट है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। उसके बाद नेक्स्ट है ग्लोबलाइजेशन एंड वुमेन्स एम्प्लॉयमेंट। तो ग्लोबलाइजेशन का मतलब होता है ग्लोबल कंपटीशन को इनकरेज करना, है ना, मार्केट, प्रोडक्शन, ये सारे चीज़ को अपलिफ्ट करना। तो मेनली इसका एम होता है फ्री ट्रेड, अनफेटर्ड मार्केट और integration of economies of nation in the world, ठीक है। फ्री ट्रेड का मतलब क्या हुआ, इस पे ज़्यादा टैक्स नहीं लगाना, फ्री ट्रेड होने देना ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है। दूसरा है अनफेटर्ड मार्केट्स, इसका मतलब है कि हमें अच्छा मार्केट प्रोवाइड करना ऑल ओवर द वर्ल्ड, जहाँ मेरा मर्जी करे वहाँ पे हम मार्केटिंग कर सकते हैं। और तीसरा है integration of economies of nation in the world, इसका मतलब होता है हम पूरे नेशन में, पूरे वर्ल्ड में सारे इकोनॉमी को इंटीग्रेट करना। इंटीग्रेट का मतलब होता है जोड़ना, ठीक है। तो ये सारे इकोनॉमीज को हम जोड़ देंगे ताकि हमारा प्रोडक्टिविटी बढ़े, हम जहाँ मर्जी इंपोर्ट कर सके, जहाँ मर्जी एक्सपोर्ट कर सके, ठीक है। ये सारे चीज़ होते हैं ग्लोबलाइजेशन के अंदर, ठीक है। फिर देखो अब इसमें है वुमेन एम्पावरमेंट। तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि ग्लोबलाइजेशन के वजह से बहुत सारे मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस आए, ठीक है। तो इसमें बहुत अपॉर्चुनिटीज़ मिले वुमेन को, वुमेन की इकोनॉमिक एक्टिविटी इंक्रीज हुई, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जितने भी एक्टिविटीज़ वुमेन परफॉर्म करती है वो सारे लो पेड जॉब्स हैं, ठीक है। तो यहाँ जो मैं बता रही हूँ ये सारे वुमेन को टारगेट करके नहीं बोला जा रहा, लेकिन मैक्सिमम, मैक्सिमम वुमेन का जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो कंसंट्रेट है लो पेड जॉब्स पे।
ठीक है। और दूसरी बात, जितनी भी पुअर और ट्राइबल वुमेन है उन सारे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है इस ग्लोबलाइजेशन की वजह से, क्योंकि जितने भी नेचुरल रिसोर्स हैं उनका कमर्शियलाइजेशन हो चुका है और एग्रीकल्चर सेक्टर में भी कमर्शियलाइजेशन हो चुका है, तो इनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता ना, और मार्केट में बहुत कंपटीशन आ गया है। तो इस वजह से जितने भी पुअर वुमेन है, ट्राइबल वुमेन है, इन सारे को बहुत ही प्रॉब्लम हो रहा है इन सारे वजह से, क्योंकि इतने कमर्शियलाइजेशन बढ़ जाने के बाद वो मार्केट में कम्पीट ही नहीं कर पा रही और इससे और भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है। तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि ग्लोबलाइजेशन की वजह से बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि ये अपॉर्चुनिटी सारे के लिए नहीं है। तो आप समझ गए होंगे ग्लोबलाइजेशन एंड वुमेन एम्प्लॉयमेंट, इसमें आपको पॉजिटिव एस्पेक्ट भी दिखाने हैं और निगेटिव एस्पेक्ट भी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है feminization of employment and labour force. तो यहाँ पे जो फेमिनाइजेशन टर्म है इसे यूनाइटेड नेशंस ने दी है। तो मेनली ये फेमिनाइजेशन टर्म यूज़ कहाँ करेंगे, जहाँ पे वुमेन के लिए अपॉर्चुनिटीज़ हो, ठीक है। इसे हम तीन तरीके से डिस्क्राइब कर सकते हैं, जैसे कि अगर female labour participation rate increase होता है तो हम कहेंगे कि यहाँ पे क्या है, फेमिनाइजेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट है, ठीक है। दूसरा कह सकते हैं कि फॉल और stagnation in male labour participation rate, यानी कि मेल का पार्टिसिपेशन रेट डिक्रीज करना। तो मेल का पार्टिसिपेशन रेट तभी डिक्रीज करेगा जब वहाँ पे फीमेल लेबर ज़्यादा होंगी, है ना। तो इससे भी हम कह सकते हैं कि ये क्या है, फेमिनाइजेशन है एम्प्लॉयमेंट का, ठीक है। और तीसरा है labour option of employment of women for work, women के एम्प्लॉयमेंट के लिए अलग ऑप्शन बनाना, इसे भी हम कह सकते हैं feminization of employment and labour force. तो मेनली इसको अगर हम समराइज करें तो हम क्या समझेंगे कि अगर किसी भी लेबर फोर्स में, किसी भी एम्प्लॉयमेंट में, किसी भी वर्क में अगर वहाँ पे फीमेल को प्रेफरेंस दिया जाता है तो हम उसे कह सकते हैं फेमिनाइजेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, ठीक है। अब नेक्स्ट टर्म है मार्जिनलाइजेशन एंड इनफॉर्मलाइजेशन। देखो, वोमेन वर्कर को क्यों प्रेफर किया जाता है, क्योंकि वो लो वेज में भी काम कर लेती है, ठीक है, और पुअर वर्किंग कंडीशन को अपोज भी नहीं करती, है ना। तो ये रीज़न है वोमेन को वर्क में लेने का, है ना। और जब से ग्लोबलाइजेशन आया है ये नई नई पॉसिबिलिटीज़ लाया है वोमेन के एक्सप्लॉयटेशन के लिए, जैसे कि उन्हें लो वेज देना, पुअर लिविंग कंडीशन प्रोवाइड करना, ये सारे चीज़ क्या कर रहे हैं, उन्हें सोशल और इकोनॉमिक मार्जिनलाइज्ड कर रहे हैं, है ना। तो इससे क्या हो रहा है, उनके कंडीशन और भी ख़राब होते जा रहे हैं। इस वजह से भी बहुत सारे लोग प्रेफर नहीं करते कि वुमेन को बाहर जाके काम करने दिया जाए और उन्हें रिप्रोडक्टिव और केयर गिविंग रोल के लिए ही प्रेफर करते हैं, ठीक है। और मेनली ये काम क्या होते हैं, अनपेड। अब यहाँ पे हम सोच सकते हैं कि ये सारे चीज़ क्यों होते हैं, इसका बस एक ही रीज़न है, टू मैक्सिमाइज देयर प्रॉफिट, ठीक है। प्रॉफिट कमाना है तो आप अपने एम्प्लॉय को कम सैलरी दो, कम वेजेस दो, उससे क्या होगा, आपकी प्रॉफिट इंक्रीज होगी। और ये प्रॉफिट इंक्रीज करने के चक्कर में सारे वुमेन का एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं और उन्हें मार्जिनलाइज्ड बना रहे हैं, है ना। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है sexual harassment at work place. तो वर्क प्लेस पे बहुत सारे वायलेंस होते हैं वुमेन के अगेंस्ट, इसी को कहा जाता है सेक्सुअल हरासमेंट, ठीक है। तो इसके लिए एक जजमेंट आया था, विशाखा जजमेंट, ठीक है। ये जजमेंट 1997 में आया था। तो इस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट डिफाइन किए हैं कि सेक्सुअल हरासमेंट क्या होते हैं और बहुत सारे गाइडलाइंस दिए हैं इसके अगेंस्ट में, ठीक है। तो क्या डेफिनेशन है, ये सारी चीज़ आप पढ़ लेना। इस जजमेंट का जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको बताती हूँ। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेक्सुअल हरासमेंट जो है ये वायलेशन है basic human rights of women का। तो वुमेन के अगेंस्ट अगर कोई सेक्सुअल हरासमेंट कर रहा है तो इसका मतलब है कि आप वुमेन के बेसिक राइट को वायलेट कर रहे हो, ठीक है। और इसके अलावा जजमेंट से बहुत सारे गाइडलाइंस दिए गए हैं एम्प्लॉयर्स के लिए कि जितने भी सेक्सुअल हरासमेंट हो रहे हैं वर्क प्लेस पे उसे ख़त्म किया जा सके। और गाइडलाइन में एम्प्लॉयर्स को कहा जा रहा है कि जितने भी वुमेन एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए अच्छा वर्किंग इन्वायरमेंट प्रोवाइड करना, ठीक है, ताकि वो अच्छे से काम कर सके। तो ये सारे ड्यूटी है एम्प्लॉयर की, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वर्क प्लेस पे एक सेफ वर्किंग एटमॉस्फेयर क्रिएट करें ताकि जितने भी सेक्सुअल हरासमेंट हो रहे हैं ये सारे चीज़ को ख़त्म किया जा सके, ठीक है। तो इसके लिए बहुत सारे स्टेप्स लिए गए हैं। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप इसे एक बार पढ़ लेना, ठीक है। ये एक लैंडमार्क जजमेंट है और क्वेश्चन आ सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है सेक्स वर्क। तो ministry of women and child development के अकॉर्डिंग 2.8 मिलियन सेक्स वर्कर हैं इंडिया में और इसमें से 35% लड़कियां 18 इयर्स से कम एज में एंटर कर जाती है इस वर्क के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन उठता है कि वुमेन खुद से कंसर्न करती है इस वर्क के लिए या फिर उसे फोर्सफुली ये काम करवाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा ये जो वर्क है इसे तीन अप्रोच से समझा जा सकता है। पहला है लीगलाइजेशन, ठीक है, दूसरा है डीक्रिमिनलाइजेशन और तीसरा है एज ए ह्यूमन राइट, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला अप्रोच जो है लीगलाइजेशन, इसका मतलब है कि स्टेट इस वर्क को रिकॉग्नाइज किया है एज ए ऑफिशियल वर्क, जैसे कि और सारे काम होते हैं उस तरीके से ये भी एक काम है और इस काम के लिए वो लाइसेंस और वर्किंग कंडीशन को इश्यू करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया लीगलाइजेशन का मतलब। दूसरा है डीक्रिमिनलाइजेशन, इसका मतलब होता है कि सारे क्रिमिनल लॉ जो यहाँ पे इस वर्क के लिए लगते हैं उसे रिमूव कर देना, क्योंकि इसे स्टेट खुद लीगलाइज्ड किया है तो यहाँ पे कोई भी क्रिमिनल लॉ नहीं लगेंगे। फिर नेक्स्ट है एज ए ह्यूमन राइट, ठीक है। इसका मतलब है कि जितने भी सेक्स वर्कर्स हैं उनका भी एक बेसिक और फंडामेंटल ह्यूमन राइट होता है, जैसे कि और सारी वुमेन का होता है। इसीलिए ये सेक्स वर्कर का भी राइट है कि वो भी अपने बेसिक ह्यूमन राइट के लिए काम करे, है ना।
तो ये हो गया एज ए ह्यूमन राइट। अब यहाँ पे मैं पहले भी बताई हूँ कि डिबेट किस चीज़ के लिए। डिबेट है कि क्या वुमेन खुद कंसर्न करती है इस वर्क के लिए या फिर उसे फोर्स के थ्रू, थ्रेट के थ्रू, कोअर्शन के थ्रू इस कामों में इन्वॉल्व किया जाता है। ठीक है, तो यही सारे थे बस इस टॉपिक में। उसके बाद नेक्स्ट है सर्विसाइजेशन। सर्विसाइजेशन का मतलब होता है कि सर्विस सेक्टर में वुमेन का इन्वॉल्वमेंट। तो हम यहाँ पे सर्विस सेक्टर को भी इंक्लूड करेंगे क्योंकि यहाँ पे भी वुमेन का पार्टिसिपेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब सर्विस सेक्टर का मतलब क्या हुआ, जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा हो, है ना। जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो ये क्या हुआ, सर्विस प्रोवाइड करना हुआ। जैसे कोई क्लीनिंग का काम कर रही है, कोई वॉशिंग का काम कर रही है, कोई कुकिंग का काम कर रही है, तो ये क्या है, सर्विस वर्क है। तो इसे ही कहा जाता है सर्विसाइजेशन। और सर्विस सेक्टर में वुमेन का पार्टिसिपेशन इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्टर है जहाँ पे वुमेन बहुत ज़्यादा काम कर रही है, ठीक है। तो मेनली यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अनस्किल्ड वर्कर भी काम कर सकते हैं, जैसे कि क्लीनिंग का काम हुआ, तो इसके लिए बहुत ज़्यादा स्किल होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो ये क्या है बेसिकली डोमेस्टिक वर्क, और इस डोमेस्टिक वर्क को क्या कर दिया गया है, सर्विस वर्क में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो ये क्या हो गया, सर्विसाइजेशन। अब इससे क्या होगा, वो अर्न करेगी, वो इकोनॉमिकली एम्पावर होगी। उसके बाद नेक्स्ट है ग्लास सीलिंग। तो मेनली society में वोमेन के कामों के लिए ऑब्स्टेकल्स कैसे आते हैं, दो ही वजह से, एक सोशलाइजेशन के वजह से, है ना, यानी कि समाज क्या सोचेगा, और दूसरा पेट्रार्की के वजह से, है ना। यहाँ पे मेनली क्या होता है, सन को ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता है एक डॉटर के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये सारे क्या हो रहे हैं, ऑब्स्टेकल क्रिएट कर रहे हैं वुमेन के लिए। तो मेनली society प्रेफर करती है कि वुमेन को ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन में इन्वॉल्व होना चाहिए, तो इस वजह से क्या होता है, वो ज़्यादा ऊपर पोजीशन पे नहीं जा सकती। तो इस वजह से वुमेन ऑब्स्टेकल फेस कर रही है, इसी ऑब्स्टेकल को कहा जाता है ग्लास सीलिंग, ठीक है। इसमें एक टर्म छूट गया था मेरे से, डबल बर्डन। इसका मतलब मैं आपको बता चुकी हूँ पहले भी कि वुमेन को अगर बाहर काम करना होता है तो घर में भी काम करना होता है, उसी को कहा जाता है डबल बर्डन। तो इस यूनिट में बस इतना ही टॉपिक था और मैं आपको सारे चीज़ कवर करा दी, सारे के बेसिक पॉइंट आपको बता दी। अब आपको एग्जामिनेशन में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो मेरा बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप एक बार प्लीज़ बुक पढ़ लेना, ठीक है। बुक से क्या होगा, और भी सारे इश्यूज आपको क्लियर हो जाएंगे और अच्छे से आपके कंसेप्ट बिल्ड हो जाएंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में अगले चैप्टर के साथ। Thank you so much, have a good day.